हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Differential Geometry का सेकंड लेक्चर लेके आया हूं। उम्मीद करता हूं आपने लेक्चर बाय लेक्चर जरूर देखे होंगे। अगर कोई भी लेक्चर मिस कर दिया होगा तो फिर आज की वीडियो आपकी समझ में नहीं आएगी। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी और अपने फ्रेंडों को आप जरूर शेयर करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने दोस्तों को जरूर शेयर करें जिससे कुछ व्यू आए तो मैं फिर अगली वीडियो आपको और लेकर आऊं। ठीक है, तो चलिए इस एग्जाम्पल को समझते हैं। For any surface prove that del over del u log h की वैल्यू होगी L plus mu. Second question इसी में del over del v log h की वैल्यू होगी m plus nu, where u and v are parameter है। तो जब मैं u के रेस्पेक्ट करूंगा तो यहां फर्स्ट टर्म लेते हैं, del u over del x कर, जैसे डेल u इसका मैं करूंगा तो h का h one होगा और अगर यहां करूंगा v के रेस्पेक्ट तो h two होगा। ये तो आप पहले ही पढ़ चुके होंगे। इससे पहले मैंने आपको इक्वेशन ऑफ गॉस नहीं बताई है क्योंकि वो पेपर में कभी आई भी नहीं है, लेकिन वो यूज होगी तो मैं यहां वो लिख रहा हूं। आपको एक एक पॉइंट समझाऊंगा। वीडियो पसंद आए और हर पॉइंट समझ में आए तो लाइक जरूर करना और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना। सबसे पहले हम यहां लिखे देता हूं the equation of Gauss, equation of Gauss. तो इसमें स्मॉल एम की वैल्यू क्या होती है, क्योंकि मुझे यहां एम निकालना है, सबकी वैल्यू दिखा रहा हूं। One upon two h square g E two minus F G one, L की value one upon two h square G E one minus two F F one plus F E two. Mu की वैल्यू होती है one upon two h square E G one minus F E two और न्यू की वैल्यू होती है two h square E G two minus two F F two plus F G one. ये तुम्हें याद होनी चाहिए, ये गॉस थ्योरम में थे, मैंने वो प्रूफ ही नहीं करी, तो आपके पास बुक तो होगी उसमें और देख लेना। वैसे जो चीज यूज होगी वो मैं जरूर बताऊंगा। अब मुझे ये प्रूफ करके दिखाना है, लॉग एच दे रखा है, लेकिन हम एच में एक रिलेशन और जानते हैं। चलिए प्रूफ करते हैं फर्स्ट पार्ट पहले। We have h square equal to E G minus F square, ये आपको ध्यान रखना है, ये मैंने बताया है। क्वेश्चन क्या है, del over del u log h square, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं del over del u h square कहां केवल एच है, एक बटे दो लॉग एच स्क्वायर, दो से दो कट जाएगा, इतना तो आप जानते हैं। फिर आगे बढ़ा रहा हूं, एक बटे दो को पहले ले लीजिए, del over del u log h square. Log के अकॉर्डिंग डिफरेंशियल करिए वन अपॉन टू, तो यहां वन अपॉन एच स्क्वायर, बस इतना ही रहने दीजिए, डेल ओवर डेल यू और एच स्क्वायर। इसके बाद देखिए यहां से शुरू करते हैं, एक बटे दो one upon h square del over del u, ये एच स्क्वायर की वैल्यू ये रख दीजिए E G minus F square. चलिए तो इसका डिफरेंशियल करते हैं, one upon two h square, इसकी तो मल्टीप्लाई, इसका डिफरेंशियल जी वन प्लस अब ई की डिफरेंशियल हो गया जी की मल्टीप्लाई माइनस इसका टू एफ, एफ का एफ वन, यहां नंबर वन डाल दीजिए। ये किसकी वैल्यू चल रही थी, del over del u log h की वैल्यू हम कर रहे थे। इसका मुझे ये प्रूफ करना है एल प्लस म्यू। अब मैं अलग से लेके चल रहा हूं एल प्लस म्यू, ये तुम्हें सब याद होनी चाहिए। Now L plus mu equal to, देखिए एल ये निकाला है मैंने one upon two h square G E one minus two F F one plus F E two plus के म्यू, म्यू ये रहा one upon two h square common आ जाएगा, इसी को लिखे देता हूं, plus E G one minus F E two. इन दोनों को मैंने प्लस किया है तो one upon two h square common आ गया। यहां से कुछ कटा है, देखिए क्या कटा है, एफ और ई टू कट गया, बचा क्या one upon two h square G, पहले इसे लिख लीजिए, चलिए ई जी वन, अब इसे लिख दीजिए जी ई वन माइनस के टू एफ एफ वन। ये कितनी वैल्यू है इसकी, एल प्लस म्यू। अब आप देखिए ये वैल्यू ये सेम है, इसका मतलब इसकी वैल्यू ये यहां रख दीजिए, पुट इन फर्स्ट, तो आंसर क्या आ जाएगा, यही लिख देता हूं, दूसरा तो आ जाएगा इसमें, तो डेल ओवर डेल यू और लॉग एच, इसकी वैल्यू ये एल प्लस एम यू यहां रख दीजिए इस जगह पे, देखो ये और ये सेम है तो इसका मतलब ये और ये सेम हो गए, ऐसे समझ लो, this and this same, it follow that this and this same, तो एल प्लस म्यू। एक तो ये प्रूफ हो गया आपका ये वाला पार्ट। अब मुझे ये वाला पार्ट लेके चलना है, ठीक है, तो मैं लिख रहा हूं इसी को डेल ओवर डेल we यहां से ले रहा हूं। नाउ सेकंड पार्ट लेके चल रहे हैं, इसमें मैं एक बटे दो की भाग del over del v log h square कर सकता हूं। देखिए ये वाली कहानी ना लिख के ये लिखा है मैंने थोड़ी जगह की वजह से, ठीक है। अब इसका डिफरेंशियल करिए, आगे ही बढ़ा लीजिए, एक बटे दो लॉग के according one upon h square del over del v, केवल बचा यहां एच स्क्वायर, फिर आगे बढ़ा लीजिए two h square, h square की वैल्यू ये रख दीजिए डेल ओवर डेल we क्या है, E G minus F square. अब के हम जहां वन लिखा था वहां टू लिखेंगे वी के लिए, यू के लिए फर्स्ट डेरिवेटिव तो वी के लिए सेकंड डेरिवेटिव।
तो इसका डिफरेंशियल मैं यहीं से लिखे देता हूं, one upon two H square, इसकी तो मल्टीप्लाई, इसका हो गया जी टू प्लस अब ई का डिफरेंशियल जी की मल्टीप्लाई, इसका टू एफ एफ का एफ टू। This implies आगे बढ़ा लीजिए, इसे नंबर वन डाल दीजिए। अब हमें क्या प्रूफ करना था, एम प्लस न्यू, ये अलग से निकालते हैं जैसे यहां निकाला था, ठीक है। तो मैं यही लिखा ले देता हूं, एम प्लस न्यू बराबर एम की वैल्यू आपकी ये रही, तो इसमें से one upon two H square तो कॉमन है, क्या बचा G E two minus F G one, और न्यू की वैल्यू ये रही, ये तो कॉमन ही ले लेंगे, ये रहा, केवल ये लिखा जाएगा E G two minus two F F two plus F G one. हमने देखा यहां पर एफ जी वन से एफ जी वन कट गया, क्या बचा यहां M plus nu one upon two H square, पहले इसे ले लो E G two plus G E two minus two F F two. देखिए ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम है, ये मैं सेकंड बनाए देता हूं क्योंकि ये दूसरा क्वेश्चन चल रहा है। तो फर्स्ट और सेकंड देखेंगे, ये वैल्यू और ये वैल्यू सेम है, इसका मतलब जो इसका आंसर है क्या है इसका क्वेश्चन, ये जो चल रहा था डेल ओवर डेल we और लॉग एच, केवल एच, इसको मैंने यहां एक लाइन गैप कर दिया था, अगर आप आधा दिखाई दे जाए तो इसे मैं कैसे लिख सकता हूं, डेल ओवर डेल we और लॉग एच। नाउ ये सेकंड पार्ट यहां हो गया, तो ये लॉग एच है दो की भाग, तो यहां गुणा हो जाएगी, तो ये आ गया। अब समझिए ये और ये सेम, it follow that ये और ये सेम हो गया, इसका मतलब del over del V log H equal to M plus mu, nu बोलते हैं इसे। तो ये एग्जाम्पल, दो एग्जाम्पल थे इसी के अंदर, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। उम्मीद करता हूं मैंने एक एक पॉइंट आपको समझाया था और शायद कोई टफ वाली बात नहीं थी, लेकिन आपको ये जरूर याद रखना है, ठीक है। चलिए तो इस एग्जाम्पल को और देख लेते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राइट हेलिकॉइड के ये पॉइंट दे रखे हैं और एल एम लैम्डा तीनों, एल एम तो मैंने बता दिए थे आपको, फिर लिख दूंगा। लैम्डा भी निकालना है, उसकी वैल्यू भी जीरो आएगी इन तीनों की, और म्यू की वैल्यू ये आएगी। ये चार पार्ट इसमें प्रूफ करके दिखाने हैं, और जबकि हमारे पास सिर्फ हेलिकॉइड के पॉइंट दे रखे हैं आर बराबर। देखिए we have R equal to दे रखा है U cos V, U sine V, C V. R one निकालेंगे आप तो यू के रेस्पेक्ट करेंगे, इसका वन बचा कॉस वी, यू का वन बचा साइन we और इसका हो गया जीरो। अगर आप are to निकालेंगे तो वी के रेस्पेक्ट करेंगे तो माइनस के U sine V, U cos V और इसका वी का वन सिर्फ सी बचा।
हमें ई निकालना होगा सबसे पहले, और ये होता है आर वन का स्क्वायर, तो cos square v plus sine square v plus zero क्या हो गया वन। हमें जी निकालना होगा, ये होता है are to का square, u square sine square v plus u square cos square v, यहां तक तो you square हो जाएगा, लेकिन अभी प्लस के सी स्क्वायर, ये तो आप पर आते हैं, ये आई का कोफिशिएंट, जे का और के का, तीनों का वर्ग करके जोड़ देंगे तो ये आएगा u square plus c square. F निकालना होगा, ये होता है R one dot R two, इसकी डॉट इसमें करेंगे तो माइनस के u sine v into cos v, इसकी डॉट इसमें करेंगे plus u sine v into cos v, और इसकी डॉट इसमें करेंगे तो जीरो, ये कट गया माइनस प्लस, इसकी वैल्यू क्या हो गई जीरो। हमारे पास ई एफ जी सबकी वैल्यू निकल आई, एच बराबर और निकालना है तो ये एच स्क्वायर बराबर होता है E G minus F square, तो एच स्क्वायर बराबर ई की वैल्यू वन, जी की वैल्यू होगी u square plus c square और एफ की वैल्यू जीरो, तो यही आ गया। अब हमें निकालना इन फॉर्मूला में जरूरत पड़ेगा, जब ई इक्वल दे रखा है वन तो आप ई वन करेंगे तो जीरो, ई टू करेंगे तो जीरो। आपके पास जी दे रखा है u square plus c square, आप जी वन करेंगे तो v के रेस्पेक्ट जीरो आएगा और जी टू करेंगे, जी वन करेंगे तो टू you आएगा, और इसका v के रेस्पेक्ट करेंगे जी टू तो यहां v नहीं है तो क्या आएगा जीरो आएगा। आइए अब हमें f देखना है, एफ वन निकालेंगे तो यहां जीरो आएगा क्योंकि f बराबर जीरो, एक बार डिफरेंशियल u के रेस्पेक्ट और v के रेस्पेक्ट करेंगे तो भी इसका जीरो आएगा। वन का मतलब है इसका u के रेस्पेक्ट करना और टू का मतलब है e का v के रेस्पेक्ट करना। आइए हमें सारी वैल्यू मिल गई। L बराबर क्या होता है गॉस थ्योरम से, जो गॉस की इक्वेशन है मैंने प्रूफ नहीं कराई है, फिर भी मैं लिखूंगा आपको समझाऊंगा। तो हम जानते हैं L equal क्या होता है, L equal होता है one upon two h square G E one minus two F F one plus F E two. तो one upon two h square, G E one की वैल्यू क्या है जीरो है तो ये जीरो हो गया, एफ वन की वैल्यू जीरो, ई टू की वैल्यू भी जीरो, इसका मतलब टोटल जीरो। एल बराबर प्रूफ हो गया जीरो। एम बराबर देखिए, एम इक्वल होता है one upon two h square G E two minus F G one, one upon two h square, E two की वैल्यू जीरो है देख लीजिए तो जीरो, और एफ की वैल्यू जीरो है, इसका मतलब टोटल जीरो, तो this implies m equal to zero. अब लैम्डा की वैल्यू निकाल लीजिए तो लैम्डा बराबर होता है two h square E G two minus two F F two plus E G one. यहां वैल्यू रखेंगे, ई की वैल्यू यहां वन है, जी टू की वैल्यू कितनी है जीरो, तो ये जीरो, एफ की वैल्यू जीरो और जी वन की वैल्यू कितनी है टू you.
लैम्डा की वैल्यू यहाँ ई जी वन, जी वन की वैल्यू कितनी निकली है टू यू, एफ की वैल्यू जीरो और ई की वैल्यू वन है और जी टू की वैल्यू जीरो है। तो ये आ गया आपका टू से टू कट गया, केवल बचा यू अपॉन एच स्क्वायर। ये आपकी लैम्डा की वैल्यू रही। लैम्डा की value E G two minus two F F two plus E G one. इसका मतलब ये लैम्डा की वैल्यू यहां गलत लिख रही थी। This implies lambda बराबर हो गया यू अपॉन एच स्क्वायर की वैल्यू लगा दीजिए। एच स्क्वायर की वैल्यू मैंने कहीं लिखी है, ये रही E G minus F square. अब म्यू की वैल्यू देखो तो म्यू की वैल्यू क्या है, म्यू बराबर होता है one upon two H square E G one minus F E two. तो one upon two H square, G one का मान टू यू है यहां पर और ई का मान एक, माइनस एफ की वैल्यू ऑलरेडी जीरो है, टू से टू कट गया, इसका मतलब यू अपॉन एच स्क्वायर, तो mu equal to U upon H square या यू अपॉन एच स्क्वायर की वैल्यू रख दो U square plus C square. Mu की वैल्यू, एच स्क्वायर की वैल्यू हम रखेंगे, ये रही U square plus C square, यहां भी रख दीजिए एच स्क्वायर की value U square plus C square. तो लैम्डा की वैल्यू और म्यू की वैल्यू सेम है। यहां मैं लैम्डा कर देता हूं, बुक में मिस्टेक होगी, मैंने तो बुक से देख के लिख दिया है, इक्वल टू जीरो। एल और एम की वैल्यू जीरो आई थी और लैम्डा और म्यू की वैल्यू ये दोनों सेम आई है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट करके आप जरूर बताना और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं।